हेलो एवरीवन फ्रेंड्स, कैसे हो? होप करती हूँ आप सब बढ़िया होंगे। तो यहाँ पे आज हम ना शॉर्ट पीस का यूज़ करने वाले हैं, जो हमें शादी ब्याह में मिलते हैं या फिर ऐसे ही हमें मिल जाते हैं जो घूम घूमते रहते हैं, उसी शॉर्ट पीस का reuse करेंगे। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। आप सबने बहुत अच्छी अच्छी कमेंट की, वीडियो की बहुत तारीफ़ की, उसी लिए thank you. तो कोई कलोल से है, कोई जयपुर से है, पुणे से है, पंजाब से हैं, सबको thank you जो आप इतनी दूर दूर से मेरा वीडियो देखते हैं। अब इसमें ना हम ये जो ऑर्गेनाइज़र बना रहे हैं ना, वो आप सबकी कमेंट पे ही मैं बना रही हूँ। तो दो पार्ट तो हमने कट किए, अब हम इसके लिए साइड के पार्ट भी रेडी करेंगे। तो सबसे पहले फ्रंट और बैक के दो पार्ट है, उससे का नाप देख लेते हैं, कट कर लिए हैं ट्वेंटी वन बाय एटीन इंची से। अब हम साइड के पार्ट देखेंगे। तो ये है साइड के पार्ट जिसकी चौड़ाई है टेन इंचेस और लंबाई है एटीन इंचेस। तो ये वीडियो मैं दोबारा से सिखा रही हूँ क्योंकि उसमें बहुत सारे लोगों ने कमेंट की थी, बहुत सारी तारीफ़ें भी मिली थी और कुछ को समझ नहीं आया था, इसलिए मैं जिसे समझ नहीं आया उसके लिए स्पेशली बना रही हूँ। अब हम ना मेन पार्ट है उसमें से एक उठाना है, उसे फोल्ड करना है, सेंटर से फोर इंचेस पे मार्किंग करनी है। अब कट कर लेंगे। ये जो फोर इंचेस पे मार्किंग की ना, वहाँ पे देखिए यहाँ पे हम ट्रांसपेरेंट सीट अटैच करना चाहते हैं, इसीलिए हमने कट किया है। देखिए ये जो सेंटर से पार्ट कट किया था उससे हमने हाफ हाफ इंचेस बड़ा रखा है दोनों साइड, मतलब हमने वन इंचेस बड़ा कट किया है ट्रांसपेरेंट सीट। अब इसके ऊपर जो कट किए हुए पार्ट थे उसमें से एक लीजिए, स्टिच करें और फिर यहाँ पे टॉप स्टिच करें। अब उसी तरीके से दूसरी साइड दूसरा पार्ट लीजिए, स्टिच करें, टॉप स्टिच करें। अब ये पार्ट हमारा फ्रंट का रेडी हो गया। अब साइड के जो दो पार्ट हमने लिए थे एटीन बाय टेन इंचेस के, वो लेने हैं। इसके ऊपर ऐसे उल्टा रखें, यहाँ से सीधा स्टिच करना स्टार्ट करें, फिनिश करें। ऐसे ही दूसरा पार्ट भी आपको स्टिच करना है। और हाँ, इस वीडियो में आपको पाइपिंग हम लगाएंगे रफ पेजेस फिनिश करने के लिए, लेकिन वो अलग से कट नहीं करनी है, ऐसे करना है। देखिए स्टिच हो गया। अब सीधी साइड यहाँ पे हाफ इंचेस की जगह छोड़ते हुए स्टिच कर ले, ताकि जो रफ पेजेस है वो भी पैक हो जाएगा और हमारी बाहर की ओर अच्छी सी अंडी बोलते हैं या किनारी हो जाएगी। अब हम इस दो पार्ट हमने साइड के लगाए, सेंटर का पार्ट है, उसके साथ हमें जिप अटैच करनी है। तो ये जो है ना किनारी तो हमारी बन चुकी है, जिप हम अटैच कर रहे हैं। उसके बाद आप टॉप स्टिच कर लें। तो टोटल अभी हमने कटिंग कितने किए हैं, फोर पार्ट किए, उसमें से तीन पार्ट को जोड़ा, उसके साथ जिप को अटैच किया। अब हम यहाँ पे टॉप स्टिच करेंगे। तो अब जो पार्ट हमारा बचा है एटीन बाय ट्वेंटी वन इंचेस का, उसे लेना है।
और यहाँ पे 18 इंचेस की जो साइड है वहाँ पे ये जिप वाला पार्ट यहाँ पे स्टिच करें, फिर दूसरी साइड का जो पार्ट है उसे पकड़े ऐसे और दोनों साइड स्टिच करके ये पार्ट को जोड़ लेना है। अब हम ना इसे सीधा करेंगे पहले ऐसे, और फिर जहाँ पे हम रफ पेजेस है वहाँ पे जैसे हमने हाफ इंच की जगह छोड़ते हुए स्टिच किया था वैसे ही यहाँ पे स्टिच कर लेना है। अब देखिए ये पार्ट हमारा रेडी हो चुका है। वापस से हम इसे उल्टा कर लेंगे। अब हम ना क्या करेंगे, यहाँ पे नाप लेंगे कितना आ रहा है। तो यहाँ पे आ रहा है ट्वेंटी इंचज़, साइड से कितना आ रहा है वो भी देख लेंगे। तो यहाँ से आ रहा है टेन इंचज़। तो अब ट्वेंटी बाय टेन इंचज़ का पार्ट ले लीजिए। दो पार्ट हम लेंगे और इसे ऊपर और नीचे यहाँ पे अटैच करने हैं। देखिए यहाँ से किनारे जो है साइड का पार्ट है वहीं से आप जोड़ना स्टार्ट करें, ऐसे घुमाएं और फिर नीचे की ओर हम पूरे रेक्टेंगल में स्टिच कर लेंगे ऐसे। अब देखिए ये नीचे का पार्ट हमने अटैच किया। अब हम ऊपर का, जैसे हमने नीचे का किया वैसे ही ऊपर का अटैच करेंगे। यहाँ से स्टार्ट करेंगे, जहाँ से जिप स्टार्ट हो रही थी वहीं से, और ऐसे हम पूरे में स्टिच कर लेंगे। अब हम इसे सीधा करेंगे यहाँ से और फिर कर लेंगे जैसे हमने हाफ इंच सारे किनारे रफ एजेस थे वहाँ पे टॉप स्टिच किया था वैसे ही हम नीचे और ऊपर के पार्ट में भी करेंगे। देखिए ऐसे इसे हाफ इंच इसकी जगह छोड़ते हुए पूरे में स्टिच करना है, नीचे में ऊपर में भी ऐसे ही करेंगे। देखिए यहाँ से ऐसे पकड़िए, देखिए जिप के पास ऐसे पकड़ना है और स्टिच करना है। देखिए ये जिप पे हमने स्टिच कर लिया है पूरे और नीचे भी हमने कवर सिलाई कर ली है। तो है ना इजी। अब हम साइड में लगाएंगे बेल्ट और जिसका नाप है 18 इंचेस और इसे फोल्ड करके हमने रेडी कर लिया था। अब साइड में ऐसे फोल्ड करें, दोनों साइड 2 इंचेस की जगह छोड़े और यहाँ पे अटैच करना है। जहाँ पे 10 इंचेस वाला पार्ट है वहाँ पे साइड में दो दो बेल्ट हमने अटैच किए हैं। और यहाँ पे अब हम ब्लैंकेट रख के दिखाती हूँ। तो ये है डबल बेड का ब्लैंकेट, एक रख दिया। अब हम सेकंड रखेंगे, देखते हैं कितने आ जाते हैं इसके अंदर। दूसरा रख दिया और टोटल छः रख दिए। उसके बाद भी जगह थी तो मैंने थोड़ा से कपड़े भी रख दिए, फिर भी जगह बच रही है। तो कैसा है ये ऑर्गेनाइज़र कमेंट करके बताना। चलो फ्रेंड्स, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय भारत।